Hello viewers, Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं सपना कुशवाहा। तो आज का मुद्दा है विलेन जैसे हीरो कहाँ जा रहा है सिनेमा। दरअसल आज का हमारा आर्टिकल Rajya Sabha MP Ranjit Ranjan के वर्तमान सिनेमा की विषय वस्तु पर उठाए गए मुद्दे पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र चार के एथिक्स अथवा नीतिशास्त्र के खंड से जुड़ा है। तो आइए आज के आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। फिल्में, इनका नाम सुनते ही हमारे मन में अपनी पसंद के हिसाब से कई तस्वीरें, कई कहानियां, कई किरदार और कई संवाद याद आने लगते हैं। कुछ किरदार और उनके संवाद तो इतने आइकॉनिक होते हैं कि उन पर ज़माने का फर्क नहीं पड़ता। हर पीढ़ी के लोग ही उसे पसंद करते हैं। जैसे कि गब्बर सिंह का फिल्म शोले में एक डायलॉग है, कितने आदमी थे। कहा जाता है फिल्में हमारे समाज का आईना है। इसे यूं भी कहा जाता है कि फिल्में हमारे समाज को बनाती हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग फिल्मों को देखकर प्रभावित होते हैं और उसके किरदारों जैसा बनने की कोशिश करते हैं। हाल ही में इसी मुद्दे को केंद्र में रखते हुए Rajya Sabha MP Ranjit Ranjan ने हालिया रिलीज हुई फिल्म Animal और उसके जैसी कई फिल्मों की विषय वस्तु पर प्रश्न उठाया है। उनका कहना है Animal और उसके जैसे रिलीज हुई अन्य फिल्में हमारे समाज को गलत तरीके से प्रभावित कर रही हैं। साथ ही उनका आरोप है कि इस प्रकार की फिल्में स्त्रियों के प्रति हिंसा को प्रोत्साहन दे रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने ऐसी फिल्मों के प्रति सेंसर बोर्ड के व्यवहार पर भी सवालिया निशान उठाए हैं। आज का हमारा आर्टिकल इसी विषय पर केंद्रित है कि किस तरह ऐसी फिल्में हमारे युवाओं को और समाज पर नेगेटिव इन्फ्लुएंस डाल रही हैं। तो चलिए सबसे पहले इस पर चर्चा करते हैं कि कैसे ये फिल्में हमारे समाज पर प्रभाव डाल रही हैं। फिल्मों को यूं ही समाज का दर्पण नहीं कहा जाता। सिनेमा का समाज के लगभग हर पहलू पर ही प्रभाव पड़ता है। ज़्यादातर सिनेमा में संबंधित देश, काल और वातावरण से जुड़े दृश्यों और कहानियों को ही दिखाया जाता है, क्योंकि इसके दर्शक फिल्म से अपना जुड़ाव महसूस कर पाते हैं। जैसे कि सिविल सर्विस की पृष्ठभूमि पर आधारित फिल्म है ट्वेल्थ फेल। सिविल सर्विसेज की तैयारी करने वाले लगभग सभी युवा इस फिल्म से कनेक्ट कर पाते हैं। समाज का चेहरा दिखाने के अलावा फिल्में समाज में प्रचलित बुराइयों और अंधविश्वास के प्रति लोगों को जागरूक करने का भी काम करती हैं। बहुतेरी फिल्मों ने विधवा विवाह, स्त्री शोषण के खिलाफ आवाज़, महिला सशक्तिकरण, बेरोजगारी, शिक्षा का महत्व जैसे विषयों पर लोगों को जागरूक करने का भी काम किया है। इसके अलावा भारतीय सिनेमा ने शुरुआत से ही भारतीय मूल्यों की स्थापना की है।
जैसे नाइन्टीज़ तक की किसी भी फिल्म में ये बात कॉमन होती थी कि फिल्म के अंत तक विलेन की हार हो जाती थी, जो कि इस बात का प्रतीक है कि बुराई पर अच्छाई की जीत होती है। लेकिन 21वीं सदी में धीरे धीरे ऐसी फिल्में भी आने लगी जिसका मुख्य किरदार ही निगेटिव इमेज वाला है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस किरदार को इस तरह से गढ़ा जाता है कि आम जनता को उस किरदार से सहानुभूति भी होती है, चाहे तेरे नाम का किरदार राधे हो या धूम टू का चोर आर्यन। फिल्म देखते हुए अधिकांश दर्शकों के मन में इन्हीं किरदारों के जीतने की इच्छा हो रही होती है। दरअसल दर्शकों की इस इच्छा के पीछे मनोवैज्ञानिक कारण जिम्मेदार होते हैं। इन किरदारों को इस तरह से फिल्माया गया होता है कि लोगों को लगता है कि उनके द्वारा किया जा रहा काम सही है और यदि वे इस किरदार की जगह होते तो वे भी कुछ इसी तरह का काम करते। ये मनोवैज्ञानिक धारणा धीरे धीरे समाज में लोगों के मन में घर कर जाती है और वे भी जाने अनजाने इसी तरह से प्रतिक्रिया करने में विश्वास करने लगते हैं। ये ठीक उसी तरह से काम करता है जैसे देशभक्ति वाली फिल्म देखने पर सबकॉन्शियसली हमारे मन में भी अपने देश के प्रति प्रेम उमड़ने लगता है। इसी तरह जब दर्शक गलत और अनैतिक तौर तरीके से प्रभावित होने लगेंगे तो ये भावना एक साथ समाज को पतन की ओर लेकर जाएगी। इसके अलावा फिल्में समाज में नए तौर तरीके भी स्थापित करती हैं। बहुत सारी फिल्मों में extra marital affairs, live in relationship, one night stand जैसे मुद्दों को भी इस तरह से दिखाया जा रहा है कि युवा वर्ग का झुकाव धीरे धीरे इनकी ओर बढ़ रहा है, जबकि शादी जैसी संस्था के प्रति युवा वर्ग का विश्वास कम होता जा रहा है। सीधे शब्दों में कहें तो भारतीय मूल्यों और संस्कृति की तरफ भारतीय युवाओं का आकर्षण कम होता जा रहा है। इसके अलावा एक मुद्दा ये भी है कि वर्तमान में ऐसी बहुत सी फिल्में बन रही हैं जो कि प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से महिलाओं के प्रति हिंसा का समर्थन कर रही हैं। आइए जानते हैं कैसे फिल्में महिला हिंसा को नकारात्मक तरीके से जस्टिफाई कर रही हैं। दरअसल बीते कुछ वर्षों में कबीर सिंह, Animal, तेरे नाम जैसी न जाने कितनी ऐसी फिल्में बनाई गई हैं जिसमें महिला हिंसा को इस तरह से दिखाया गया है कि जैसे उनके साथ जो हो रहा है वो सही हो रहा है। इन सभी फिल्मों में महिलाओं के प्रति हीरो का व्यवहार अब्यूजिव है। इन फिल्मों में महिलाओं के साथ शारीरिक हिंसा, मानसिक उत्पीड़न के साथ साथ उन्हें डरा कर रखने के दृश्य इस तरह से फिल्माए गए हैं जो कि मेल डोमिनेंस को बढ़ावा देते हैं और ये संदेश देते हैं कि महिलाओं के साथ किया गया इस तरह का व्यवहार पूरी तरह से उचित है। और आज की जेन जी भाषा में तो इस तरह का व्यवहार करने वाले किरदार को अल्फा मेल का तमगा भी दिया जा रहा है। दरअसल अल्फा मेल का अर्थ ऐसे पुरुषों से है जो कि किसी भी समूह में सबसे सफल और शक्तिशाली होते हैं। साथ ही इनका अपने समूह पर वर्चस्व भी होता है। ये फिल्में एक तरह से इनडायरेक्टली यह प्रदर्शित करती हैं कि महिलाओं को पुरुषों के अधीन होना चाहिए। और जैसा कि हमने अभी चर्चा किया था कि फिल्मों का हमारे व्यवहार पर बहुत असर होता है। इन फिल्मों से प्रभावित होकर बहुत सारा युवा वर्ग अपने महिला साथी से इस तरह का व्यवहार करता भी है।
उन्हें लगता है अगर हीरो ऐसा कर रहा है तो हमारा ऐसा करने में क्या बुराई है। साथ ही एक मुद्दा ये भी है कि ऐसी फिल्में किस तरह से युवाओं, विशेषकर किशोरों के व्यवहार पर ज़्यादा गलत प्रभाव डाल रही हैं। तो आइए जानते हैं कि कैसे फिल्में युवा मन को कर रही हैं प्रभावित। बॉबी प्रिंट कपड़े, साधना कट बाल, बेल बॉटम, तेरे नाम और गजनी कट हेयर स्टाइल, बंटी और बबली सूट, ऐसे न जाने कितने ही फैशन के तौर तरीके हैं जो फिल्मों की वजह से प्रचलन में आए। शायद ही कोई व्यक्ति फिल्मों के प्रभाव से अछूता रहता हो, क्योंकि ज़्यादातर फिल्में हमें भावनात्मक स्तर पर प्रभावित करती हैं। काल्पनिक दुनिया में हम उन किरदारों को जीने लगते हैं। ज़्यादातर किशोर और युवा अभिनेता द्वारा अभिनीत किरदार से प्रभावित होकर उसके जैसा ही बनने की कोशिश करते हैं और यही बात समान रूप से लड़कियों पर भी लागू होती है। लड़कियां भी अभिनेत्रियों से प्रभावित होकर उनके जैसा बनने की, दिखने की कोशिश करती हैं। इसलिए जब अभिनेता का किरदार इस तरह से दिखाया जाता है कि वो हिंसक है, गाली गलौज कर रहा है, मादक पदार्थों का सेवन कर रहा है, तो लोगों को लगता है ऐसा करना सही है। ऐसा इसलिए क्योंकि हीरो द्वारा किए गए कार्य पर अकथित स्वीकृति की मुहर लग जाती है कि यह सही काम है, क्योंकि फिल्मों की तो अवधारणा ही यही है कि हीरो सही होता है और विलन गलत होता है। अब ऐसे में जब अभिनेता की छवि टॉक्सिक मैस्कुलिन के रूप में दिखाई जाती है तो युवा वर्ग भी उसी ओर आकर्षित होने लगता है। पुष्पा, केजीएफ, Animal, इन सभी फिल्मों में हीरो को आपराधिक और अवैध कार्यों में संलग्न दिखाया गया है। इन सभी किरदारों की रचना इस तरह से की गई है कि ये किसी से ढंग से बात नहीं करते, लड़ाई झगड़े में आगे रहते हैं, मादक पदार्थों का सेवन करते हैं और ये सभी व्यक्तिगत युवाओं को प्रभावित कर रहे हैं। क्योंकि यदि युवा इनसे प्रभावित नहीं होते तो ये फिल्में इस युवा प्रधान देश में सुपरहिट न होती। विशेषकर ये फिल्में कोमल किशोरों के मन पर अधिक प्रभाव डालती हैं। किशोरावस्था व्यक्तित्व निर्माण का अहम चरण होता है। इस दौरान जिस प्रकार की चीज़ों से युवा किशोर मन अधिक प्रभावित होता है, वही उसके व्यक्तित्व में प्रमुखता से शामिल होने लगती है। आज हमने अपने आसपास तेरह चौदह साल के किशोरों को भी स्मोक करते और गाली गलौज करते देख सकते हैं। इसके अलावा बलात्कार जैसे जघन्य अपराध भी नाबालिग किशोरों द्वारा किए जा रहे हैं। किशोरों और युवाओं में बढ़ती इस आपराधिक प्रवृत्ति को ये फिल्में ट्रिगर करने का काम करती हैं। लेकिन सवाल ये है कि जो फिल्में गलत संदेश दे रही हैं, सेंसर बोर्ड उस पर अपनी अनुमति क्यों दे रहा है? क्या सेंसर बोर्ड इन फिल्मों को रिलीज होने से रोक नहीं सकता? दरअसल फिल्मों को रिलीज होने से पहले उनके प्रमाणन की आवश्यकता होती है। जो ज्यूरी किसी फिल्म को प्रमाणित करती है उसे सेंसर बोर्ड कहते हैं। सेंसर बोर्ड फिल्म की विषय वस्तु के अनुसार फिल्म को विभिन्न श्रेणियों में प्रमाणन प्रदान करते हैं। यदि उन्हें लगता है कि फिल्म से कोई पर्टिकुलर दृश्य या संवाद हटाए जाने की आवश्यकता है तो उन दृश्यों और संवादों को हटवाते भी हैं। तो अब यहाँ ये सवाल उठना लाजमी है कि जब फिल्मों को सेंसर बोर्ड के प्रमाणन के बाद रिलीज किया जाता है तो सेंसर बोर्ड ऐसे फिल्मों को रिलीज करने की अनुमति क्यों प्रदान करते हैं? दरअसल फिल्में एक तरह से अपनी बात अथवा किसी सूचना या संदेश को लोगों तक पहुंचाने का जरिया है और संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक के अंतर्गत प्रेस को स्वतंत्रता प्रदान की गई है। इसलिए सेंसर बोर्ड बिना किसी ठोस वजह के किसी फिल्म को रिलीज होने से नहीं रोक सकता। अगर सेंसर बोर्ड ऐसा करता है तो ये फ्रीडम ऑफ स्पीच का हनन माना जाएगा। सेंसर बोर्ड नियमों के अधीन ही काम कर सकता है। जो भी नियम फिल्म प्रमाणन और फिल्म में काट छाट के बनाए गए हैं, सेंसर बोर्ड उन्हीं नियमों के अनुसार काम करता है। इसलिए ये स्पष्ट है कि सेंसर बोर्ड ऐसे फिल्मों को बनने और रिलीज होने से नहीं रोक सकता है। निष्कर्ष तौर पर हम ये कह सकते हैं कि ऐसी फिल्मों को बनाने से रोकना मुश्किल है। ये पूरी तरह से फिल्म निर्माताओं के विवेक पर ही निर्भर करता है कि उन्हें किस तरह की फिल्म बनानी है। हालांकि फिल्मों को देखना या न देखना हमारी अपनी इच्छा है, इसलिए ये पूरी तरह हम पर निर्भर करता है कि हम किस तरह का सिनेमा देखना चाहते हैं, क्योंकि वर्तमान दौर में तो बहुत सारी फिल्में ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ हो रही हैं, जिस पर फिल्म रिलीज़ करने के लिए तो सेंसर बोर्ड की भी आवश्यकता नहीं होती। इसके अलावा एक बात ये भी है कि किशोर होते बच्चों की समय-समय पर काउंसलिंग भी होते रहना चाहिए और उन्हें रियल लाइफ और रियल लाइफ के बीच का अंतर समझना चाहिए, जिससे वे सिनेमा तो देखें लेकिन इस तरह के किरदार उनके ऊपर हावी ना हो सके। तो व्यूवर्स, आज इस चर्चा को यहीं पर विराम देते हैं और नोट करते हैं आज के सवाल को। मौजूदा दौर में सिनेमा में हुए प्रयोग समाज पर व्यापक प्रभाव डाल रहे हैं, इस कथन की आलोचनात्मक समीक्षा कीजिए। तो व्यूवर्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले एपिसोड में किसी और नए विषय के साथ। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको आज का एपिसोड कैसा लगा। शुक्रिया।